हम चुनाव लड़ेंगे लड़ेंगे.. चुनाव लड़ेंगे.. which नो मेरे टीकट नहीं.. यनी कि बिन्कु सैनी जी फिल्ड में कम नज़र आए और यहानि कि इदर उधर ज़्यादा नज़र आए QA.. यहानि विध ज्यादा नज़र आए.. सब्सक्राइब नमस्कार मैं राजी बंसल आप देख रहे हैं हांसी के आवाज हांसी एक हिस्टोरिकल शहर है इत्यासिक शहर है वह इत्यासिक क्यों है कि हम कुझे हैं हित्यासिक किले पर यानि कि पृत्रिराज-चोहान की प्रिस्ट भूवी का यह किला अपने आप में हांसी को इत्यासिक बनाता है और इस हित्यासिक शहर को यानि कि पूरे पर्देश का सबसे जशादा बड़ा historical शहर कहलाता है हासी और इसकी शान आन बान ये जो हम किली की प्रिष्ट भूमी दिखा रहे हैं ये अपने आप में और ज़्यादा इसको आर्केलोजिकल पुरा तत्व शहर बनाता है एक जमाने में हासी पूरे परदेश का सबसे बड़ा सब डिविजन और क्या नया आता है इस किले में तो आपको दिखाते हैं हम एंटर कर रहे हैं किले के मुखे द्वार किले पर क्या क्या मिलते हैं तो यहां टहलने के लिए सैलानी आते हैं प्रियाटक आते हैं ट्यूरिस्ट आते हैं और किले की आब हवा को शुद्ध आबा हवा लेने भी आते हैं आज हमारे साथ बाईचास मिल गए हैं हमें रिंकु सैनी जी के बारे मैं बता दूं कि रिंकु सैनी जी पूरों में पार्शिद रहे वाड नमबर 25 से और चेर्मेन परतिनी धी हैं आप आपका अनायास हमसे मुलाकात हुई है तो कैसा लग रहा है आपको बहुत अच्छा है बनसल जी और बहुत बहुत आपको मुबारक है कि आज हांसी की आवाद से फिर किले के उपर जो इत्यासिक किला हमारा पिति राच चुहान का उसके उपर फिर मुलाकात हुई है हमारी और सभी जितने भी आपके दर्शक है चलो आप मुलाकात होई गई है तो दो बात करी लेते हैं रिंकू सैनी जी से रिंकू सैनी जी किसी प्रिचे के महताज नहीं है और पांच साल के अंदर बराबर हांसी को और इत्यासिक बनाने के लिए हांसी को मोडल सीटी बनाने के लिए हांसी इत्यासिक शहर तो है और मो कि पांच साल जो आपने नगर प्रिशद बतोर चेर में परतिनी दिन निकाले हैं कि आपके छोटे भाई की धरम पत्नी यानि कि निर्मला श्रीमती निर्मला सैनी जी जो चेर परसन रही है परनाली के बारे में पूछेंगे और जैसे जैसे यानि कि आप तो समय भी ऐनो होता जा रहा है नगर प्रिशद का समय धीरे धीरे यानि समापती की ओर है आपके कारिय श्यली का मौल्यांकन करते हैं चलो आज इनी से बात करते हैं सब रिंकु सैनी जी बहुत अच्छे ओरेटर हैं बहुत अच्छा बोलते हैं और इनकी मुस्कराहट जग जाहिर है ये हसते रहते हैं मुस्कराते रहते हैं मुस्कराना जिन्दगी में एक फलसफा है जिन्दगी का सब रिंकु जी मैं सबसे प तो आपका एक वीजन था कि हांसी को मोडल शहर बनाना है तो कितने यानि कि उस मोडल शहर बनाने में कितना खरा उतरे हैं और आप से जो हमने सोच के साथ शहर का विकास किया और हम अमारी करनी और कथनी में कोई अंतर नहीं रहा हमने जितने भी काम अपने दिमाग के अंदर थे जो हमारी सोच थी उसके परती हमने शहर के विकास किये हैं और आप सभी देख भी रहे होगे हर दिन आता भी है आम जनता से अपन कि आपने सवासु किरोड के लगवग यानि कि आपने नहीं नगर प्रिशन में जो गरांट आई सवासु किरोड के लगवग आई है और शहर में लगा भी है लेकिन धरातल पर कितना लगा है उसके बारे में आप से ही जानेंगे हमारे पास परतिकरिया हर तरह के आती है कि भी सवा सो क्रोड लगता नहीं कि लगा है लगा है तो इसका यूटिलियर्स को इसका यह बताद हास कि कि उंसे पुछ पार्सर में कि वर्ड़ में वो आपको बस Lyndsh denas Gill Tou तो पांच काम गिना यह जो आपने बहत्रीन करवा हैं साइबावा रोड लो जिसके उपर रेल वेस्टेशन से जूड़ता है जो बढ़ी आजमान नीड थी डायर नीड थी कि रोड लो नहरू कोलीज रोड लो पठेल नगर से लेकर के नहरू कोलीज रोड लो और बहुत से काम ऐसे हैं जो हमने जो जनता की किसी की सोच भी नहीं अच्छाए प्रतिशार का विकास जोगे सब्सक्राइब का जो आपने नए पार्क बना दिये पार्क की तो नेट वरकिंग पूरे शहर के अंदर बहुत नए पार्क पनाए और आप ने एक ऐसी जगे पार्क मनाया जहां गंदगी का आलम हुआ घरता था उमिर ख्यार रू लेकिन लोगों में आज भी और जो खेल प्रेमियों में आज भी एक गिलास शिक्वा है नगर प्रिशद के परती कि भी पार्कों का तो आपने नेटवर्क बना दिया वहां आपने जिम्स भी लगा दिये जुले भी लगा दिये लेकिन जो सबसे बड़ी जरूरत थी स्टेडियम की वो स्टेडियम आज तक नहीं बन पाया और वो सुरू में मैंने आपका इंट्रू लिया था कि भी बंसल जी हमारा वीजन में है हासी में स्टेडियम नहीं है स्टेडियम बनाना वो बिलकुल नहीं बना ऐसा है वो स्टेडियम जो है वो हमारे वीजन में आज भी है है और युऌ पीडी है और एंदर आछे पुस्तक से पड़े एक चोटब का रही Soc चूक को माने चूक नहीं है यह चूक के अंदर आएगा सारी इंडस्ट्री सारा कम हो जाएगा हमारे जी लगे हों विदायक जी जल्या के लिए लगे लगे हिए है और इस्टेडियम की बात आपने मुझे दरकिनार कर दी मैं तोपिक बदल के दूसरी बात पर आता हूं समय बड़ी रफ्तार से चल रहा है मई में आपका कारियकाल भी पुरा हो जाएगा नगर प्रिशिद का हैं नई सीरे से चुनाव होंगे और उसमें आप बतोर बीजेपी आप यहां चेर्मन भी हैं पद्पर्पी हैं निर्मला है आपको टिकट क्यों मिलें ऐस nieuृ आ Neha अम सबसे बड़े बात दिनकांपाल की है और मैंने बहारति जनता पारती की जो वह थी सिस्टम था जो उनकी यौजनाइबू थे उनके परति हमने पूरा शहर का विकास किया है सबका साथ सबका विकास और भिन 대통령 की लिखाम, मैं आपके काम की तारिफ करता हूं लेकिन एक जगहें आपको मैं थोड़ा सा आपकी यादास ताजा भी करना चाहता हूं आपने रोड बनवाई बहुत अच्छी बनवाई मैंने देखा खुद कि उसमें मसाला भी बहुत था और था और पबलिक हैल्थ ने उसको तोड़ के कोडिनेशन लगर प्रिशेद के अधिकारियों का पबलिक हैल्थ का जिसमें आपको भी देखना होता है यह पैसा परबादी का आपको उन्होंने हमारे बीना पूछे जो सड़क पाड़ी थी जो पाइप लेंगे अगर वो कट मारते तो ज्यादा रुकसान नहीं होता उन् हमारे से कोई पूछा गया ना कोई नगर प्रिसेस उन्होंने को प्रिमिशन ली हमने तुरंट परभाव से उन्हें अधिकारियों के खिलाब ठेक खिलाब लोज करवा दी बराबर आरोप लगते और उन्हीं को कह दिया कि जल्दी इनको ठीक कराओ नहीं तो उस पर जो भी पर करवाई भी होगी विधायक मोदे जी जाते हैं फंक्शन में जाते हैं जगराते में जाते हैं और यानि कि आप बहुत अस्वस्त हैं टिकट के लिए भी बीजेपी की सिंबल पर लड़ने के लिए वह पीर थपतफाते हैं एक ऐसे शक्षियत की जो बहुत बड़ा जंता वो हमारे पर विश्वास करती है अच्छा क्योंकि उन लोगों को पता है कि हम उनके बीच में रहे हैं पांस साल तक बीच में एक वह नहीं हमने उनके डुख सुक्ती भी रहे हैं आफ्या आणा जाना उनके बीच में रहना चाहें उनका किसी परकार पाई नगर पर से रिलेटिट कोई भी काम हो और जो भी हमारे से सेवा बंद पाई उन लोगों कि आमने की है और करते रहेंगे रिंकु सैनी जी आप बोलते बहुत अच्छा है आपके भाई हैं छोटे विनोज जी वह भी बड़े विनम्र सभाव के हैं लेकिन पांच साल के दोरान यानि पर बंद अपते हैं कि सवा सव किरोड की गरांट आई अरू गरांट का यूटियाजेशन प्रोपर नहीं हुआ इधर-उदर के आरोब भी आपको जहलने पड़ते हैं रहें पता दूंध मैं कोई काम करेंगा तो लगेंगे लगेंगे इसमें कोई दुराय नहीं काम करता है उस पर आरोप लगते घर का आदमी भी अगर कोई जिम्मेवारी उठाते तो घरवाड़ी भी कहतेंगे मेरी और इसने कम ध्यान दिया पैसा प्रोपर यूटिलाज हुआ है बिल्कुल हुआ है सभी 27 वाड़ों में बराबर विकास हुआ है कोई किन्तु प्रंतु नहीं है कुछ एक अगर कोई यह कहेंगे हमारे वाड़ के अंदर विकास नहीं हुआ तो आप उन्हें जनता की फीड़बैक ले उस वाड़ के अं सिंभल पर चुना लड़ोंगा तो मैं ही लिटूगा अगर बाईदावे आपको नहीं मिलता है तो चुनाव के लिए चुनावकर तो मर्द हैं आप यहांने चुनाव लड़ेंगे क्या नहीं बंसल्च जी अमारे को जो हासी की जनता है जो हमारा प्यार है पूल पर हमारे क के शहर का जो विदायक जी का भी सपना है वह अंपूरा करने के लिए लगे हुए शेयर के विकास किन्द अगर फिर भी हमारे को अगर टिकट नहीं मिलती बाइचांस तो बंसल जी मैं कई बार कह चुका है कि हम चुनाव लड़ेंगे लड़ेंगे चुनाव लड़ेंगे और इसमें कोई किन्तु परंतु नहीं है क्योंकि हमने पहले हम स्वाविमानी आदमी हैं हमने पहले गोशना कर दी थी कि हम चुनाव लड़ेंगे क्योंकि जो मेरे साथ का जो सरकल है जो हमारा प्यार है जो हमारे मित्र मंडली है जो दोस्ती है जो बाइचारा है जो हमारे और पुर्णाई ही है क्योंकि मैंने काम इतने करवाए दिया है वो तो जनता बताएगी कि में इन्ने काम कितने करवाएं एक बात वर मैं पूछना चाहता हूं यह है इस मेरा आखने में नहीं होता है तो आपके छोड़े अनुस भाता शृत हो जाता है चेर्मेंन का तो उसमे विनो जी जो पर फिन ती कहलाते हैं राप भी पर्फिनिधी परिश्ट भूमें में नहीं रहेंगे वह भाई है वह उसका अपना ये थे रिंकू सेनी जी जो पूरुम में पार्शद भी रहे और चेर्मेन परती ने दी है इनसे बड़ी खुल के बात की है रहा हमने इनसे कड़वे परश्चन भी कहे हैं कि यूटिलाइजेशन प्रोपर हुआ नहीं हुआ कोडिनेशन पॉब्लिक हेल्थ का समनमे है या नहीं है तो इन्हों ने सारी बात को कर रहे हैं इन्होंने बिलकुल ठंके की चोट पर लड़ेंगे जनता हमारे साथ है लेकिन जनता है सब जानती है पपलिक है सब जानती है कौन मадान में आता है अब हभाईं ही करेंगी रोशनी का फैसला लिंकुझी आज आप हमारे चैनल पर आए और आपने हमारे चैनल को गुल जार किया आपकी मुस्कराहाट को देखते हूं हमें यह लग रहा है कि आप बड़े अस्वस्त हैं हासी की बैबुद्धी को लेकर और विकास को लेकर लेकिन स्टेडियम जरूर बनवाईएगा बिल्कुल स्टेडियम युवाओं के लिए पर्थमिकता रहेगी बढ़एंगे युवाओं के लिए स्टेडियम होगा और दो लाइबरेरी बहुत जरूरी हासी के अंदर और जो भी हासी का जो सोच है जो हम क्यों कि जंता के पेक्षाओं को मद्देने जरकते हूं चुनावी बिसात बिचुकि यह देखते हैं मैं चुनाव लड़ूगा ही लड़ूगा देखते रहे हासी के आवाज इस वाइदे के साथ जा रहा हैं कि फिर मिलता हूँ एक ऐसी ही शक्षित से रूप-फूरू करवाने के लिए मैं मेरे रिपोर्टर रवी सहने के साथ, एडिटर राजे सहने के साथ